आइए आज हम सबक नंबर बारह सबके लिए ग़िज़ा का मुतालिया करेंगे। इस हिस्से में हम ज़राअत के हंगाम, ज़राअत के काम, रिवायती ज़राअत और ज़राअत की जदीद टेक्नोलॉजी के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। नबातात और हैवानात से हमें ग़िज़ा हासिल होती है, लेकिन ग़िज़ा का सबसे बड़ा हिस्सा नबातात से हासिल होता है। अनाज, दालें, फल, सब्ज़ियाँ हमें नबातात से हासिल होती है। अनाज के लिए खेतों में बीज बोए जाते हैं, बागों में फल के दरख्त लगाए जाते हैं। हमारा मुल्क ज़रई मुल्क होने की वजह से भारत का तकरीबन साठ फ़ीसद ज़मीनी हिस्सा ज़रई कामों में इस्तेमाल होता है। हमारे मुल्क में साल भर मौसम सरमा, मौसम गर्मा, बारिश जैसे मौसम होते हैं। मौसम के लिहाज से ज़राअत के दो हंगाम हैं। जून से लेकर अक्टूबर के हंगाम को खरीफ़ हंगाम कहते हैं। भारत में जून से अक्टूबर के दरमियान बारिश होती है। इस बारिश का पानी बराह रास्त खरीफ़ हंगाम में इस्तेमाल होता है। इस हंगाम की फ़सलें हैं चावल, बाजरा, जवार, मकई, मूंगफली, कपास। उसी तरह अक्टूबर से मार्च के हंगाम को रबी हंगाम कहते हैं। इस हंगाम में जज़्ब शुदा बारिश का पानी मानसून का इस्तेमाल होता है। इस हंगाम की फ़सलें हैं गेहूँ, चना, सरसों वगैरह। इसके अलावा मार्च जून तक जो फ़सलें उगाई जाती है उन्हें गर्मा की फ़सलें कहते हैं। चलिए अब हम ज़राअत के काम इसकी मालूमात हासिल करेंगे। एक रो बच्चों, एक रोटी के पीछे किसान की बहुत ज़्यादा मेहनत होती है। हर किसान चाहता है कि इसकी फ़सल अच्छी हो और अच्छी काश्त के लिए ज़रूरी है कि ज़रख़ेज़ ज़मीन हो, बेहतरीन बीज हो, अच्छी खाद हो और सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है पानी। खेत में मशागत के काम ज़रूरी होते हैं, यानी खेत को बीज बोने से पहले इसकी घास फूस को निकाल कर बीज के लिए तैयार किया जाता है। ज़राअत के रिवायती तरीक़ों में बैलों का इस्तेमाल करके हल और बखर चलाए जाते थे। इसी तरह खेत को पानी देने के लिए किसान मूठ का इस्तेमाल करता था। कटाई और मलनी के काम भी किसान के घर वाले और दीगर मज़दूर किया करते थे, लेकिन आज दौर जदीद में ज़राअत की जदीद तरीक़ों को राइज किया गया। इसमें इस्लाह शुदा बीज का इस्तेमाल करके ज़्यादा पैदावार हासिल की जाती है। जवार, गेहूँ, बाजरा के इस्लाह शुदा बीज आज बाज़ार में दस्तयाब है। इस तरह ज़राअत के दो तरीके, रिवायती ज़राअत और जदीद ज़राअत का तरीक़ा राइज है, लेकिन आज हम ज़राअत के जदीद तरीक़े को ज़्यादा तरजीह देते हैं।